आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, Indian army इस समय फ्रंट फुट पे है, चाइना को भगा भगा के मार रही है। अब Indian army जो है वो चुशूल सेक्टर में मूव कर गई है। finger 4 तक चाइना जो Indian army है उसने वहां पे अपना कब्जा जमा लिया है। finger 4 तक रोक दिया था, आपको पता है ना, फिंगर 8 पे ही प्रॉब्लम हुई थी। चलिए अभी मैं आपको बता दूंगा। तो Indian army अब finger 4 तक पहुंच गई है और अब चाइना को Indian army ब्लॉक कर रही है। ब्लॉक इन द सेंस की चाइना पहले Indian army को ब्लॉक कर रही थी, finger 4 के आगे जाने ही नहीं दे रही थी, लेकिन अब India ने finger 4 तक अपने आप को वहां पे अपने आप को सेटल कर लिया है। और अब यही डिमांड है कि चाइना पुल बैक, पीछे हट जाओ वरना फिर अंजाम के लिए तैयार रहो। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, जरूर मुझे आप फॉलो करिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टा का लिंक और ट्विटर का लिंक है। हमने जो मुहिम चलाई है, कल 1 करोड़ ट्वीट चाहिए, टीचर्स डे है, उसको बिल्कुल भी फेड मत होने देना। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आपको pdf मिल जाएगी। आप देख सकते हैं, देखो north bank है और ये south bank है, यहां पे आपको चुशूल मिलेगा। north bank में हम ये देख रहे हैं, south bank की बात करें, north bank में तो देखो हमारा इतना कंट्रोल नहीं है। pangong tso, ये सब कुछ आपको पता ही है कि pangong tso lake जो है 135 किलोमीटर की लेक है और ये जो है ये आधी है चाइना में, ठीक है, आधी मतलब 90 किलोमीटर जो है वो चाइना में है और बाकी 45 किलोमीटर भारत में है। अब यहां पे 16 फिंगर्स हैं, छोटी छोटी पहाड़ियां हैं जिनको फिंगर्स बोला जाता है। 8 फिंगर पे देखो, 4 फिंगर के बाद जो है 4 से 8 टरेन बहुत मुश्किल हो जाती है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम क्या हुई थी, अभी मई में जब गलवान घाटी में दिक्कत हुई थी और उसके बाद यहां pangong tso में दिक्कत हुई थी, चाइना जो है वो आगे बढ़ गया था, है ना। चाइना आगे बढ़ गया था और फोर्थ फिंगर तक आ गया था कि फोर्थ फिंगर तक ये एलएसी है और इसको हम जाने नहीं देंगे, ठीक है। अभी तक ये 8 फिंगर पे थी ना, अब चाइना कह रहा है कि और आगे आ गया कि नहीं एलएसी, क्योंकि यहां पे कोई लाइन तो है नहीं, जैसे India पाकिस्तान के बॉर्डर पे है, यहां पे ऐसी कोई लाइन नहीं है दोस्तों, तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो यहां पे जो चाइना है वो आगे आ गया और उसने बोला कि अब फोर्थ फिंगर के आगे तुमको जाने नहीं देंगे। अब तब से लेकर अभी तक बातचीत चल रही है, लेकिन बातचीत से कुछ फायदा नहीं हो रहा है। अभी मैंने आपको बताया था कि यहां पे ये जो काला टॉप है ना, इसको India ने कैप्चर कर लिया। काला टॉप पे यहां पे चाइना ने अपने कैमरे वैमरे, सबसे ऊंची पहाड़ी है यहां की और बहुत ही डोमिनेंट, ऊंची पहाड़ियों पे डोमिनेंट पोजीशन होती है। तो यहां पे चाइना ने अपने कैमरे वैमरे सब तैनात किए हुए थे, लेकिन Indian army को यह पता चला कि चाइना वाले यहां पे आके कब्जा करने वाले हैं, तो इससे पहले Indian army ने यहां पे कब्जा कर लिया, टैंक तैनात कर दिए और चाइना को पीछे खदेड़ दिया। जो थोड़े बहुत सैनिक थे उनको पीछे खदेड़ दिया। अब चाइना का यह घटना जो है वो 29 और 30 अगस्त को ही थी। अब चाइना का यहां पे मूड खराब है और चाइना रो रहा है और यह बोल रहा है कि भारत ने ऐसा किया, भारत एक एग्रेसर है। कमाल की बात है यार, दिमागी नहीं है। चाइना ये ढोल पीट रहा है कि देखो देखो हम तो शांति चाह रहे हैं और हम स्टेटस को चाह रहे हैं, यथास्थिति चाह रहे हैं, लेकिन भारत इसको होने ही नहीं दे रहा है। पीछे हट जाओ ना, फिर होने नहीं दे रहा है तो क्यों आगे आ रहे हो? लेकिन चाइना बोल रहा है ना ना, जहां अभी हम हैं वही है यथास्थिति। India Indian army ने बोला बहुत हो गया, बहुत ज्यादा तुम्हारी सहेली अब बताएंगे तुमको। तो Indian army बिल्कुल फ्रंट फुट पे है। अभी दोस्तों ट्यूसडे को नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो अजीत डोभाल हैं, हमारे ministry of external affairs S Jaishankar है, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह है, chief of defence staff Bipin Rawat है, जो हमारे जनरल हैं नरावने जी, डीजीएम है, तो उन सबकी मीटिंग हुई। और अभी वेंसडे को शंघाई कोऑपरेशन मतलब एससीओ की भी बाकायदा मीटिंग है, उसमें भी आपने देखा कि ये मामला उठा और डिफेंस मिनिस्टर जो थे वो दुनिया के उसमें पार्ट लिया, राजनाथ सिंह जी भी गए। तो हम यहां पे देख रहे हैं कि अब भारत जो है वो बिल्कुल फ्रंट फुट पे है और Indian army पूरी तरीके से तैयार है। अब दोस्तों खबर ये आई है कि ये जो फिंगर्स आप देख रहे हैं ना, ठीक है, नॉर्थ बैंक पे देखो, नॉर्थ बैंक पे हमारा इतना कंट्रोल नहीं है, है ना, यहां पे थोड़ा सा मुश्किल होता है। नॉर्थ बैंक पे काफी हद तक चाइना की भी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा चाइना का अपर हैंड है। साउथ बैंक पे हमारा कंट्रोल, और ये चुशूल सेक्टर जो आप देख रहे हो ना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और चुशूल सेक्टर इतना स्ट्रैटेजिक है, उन्नीस सौ बासठ का वॉर इसी, ये एक बहुत ही डिसाइडिंग, डिसाइसिव पोजीशन है, ठीक है। तो इसके आसपास का जितना एरिया है उसको हमको कंट्रोल करना है, और अब भारत ने इसको कंट्रोल में ले लिया है, समझ गए। तो भारत जो है, चाइनीज ट्रूप्स जो है वो चुशूल सेक्टर में आने की कोशिश कर रही है, लेकिन अब भारत ने south bank of Pangong Tso और रेकिनला, रिजांगला के पास ना, बैटल ऑफ रिजांगला, शैतान सिंह ने 160 लोगों की टुकड़ी थी हमारी उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में, भगा भगा के चाइनीज, चाइनीज को मारा था। ये एक ऐसी बैटल थी जिसने ये बता दिया था कि जो जंग है वो जज्बे से जीती जाती है। शैतान सिंह पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप देख लीजिएगा। तो साउथ बैंक जो है वो pangong tso का, उसको सो मतलब होता है लेक, उसको अब भारत ने ऑक्यूपाई कर लिया है। अब खबर दोस्तों, हालांकि कितनी ऑथेंटिक है पता नहीं, कि इसमें हमारे एक सैनिक का भी, जो सैनिक है वो शहीद हो गया। हालांकि ये न्यूट्रल सोर्सेस कंफर्म कर रहे हैं, लेकिन अभी ना India ने बोला है ना चाइना ने बोला है, तो अभी हम इसको कंफर्म नहीं कर सकते। तो आप, तो क्या है कि देखिए हमारा ट्रूप जो था finger 3 तक था, लेकिन finger 4 पे ये आने ही नहीं दे रहा था। चाइना जो है वो finger 4, चाइना से बोला था कि आप finger 4 से बिल्कुल पीछे हट जाओ, लेकिन चाइना जो है finger 4 की जो Ridgeline है ना, ठीक है, वहां पे अपने बेस जो है वो बनाता जा रहा था। अब भारत का मूड खराब हुआ और भारत ने finger 4 के सदर्न सेक्टर को ऑक्यूपाई कर लिया है, ठीक है, यानी कि एक तरीके से finger 4 भी हमारे पास आ गया है, finger 4 भी, हम finger 4 तक चले गए हैं। अब चाइना का मूड खराब है। देखो जो बातचीत है, बातचीत शुरुआत के 8 दिन तो बढ़िया हुई, जब जून में गलवान घाटी वाला इंसिडेंस हुआ, ठीक है, तब से लेकर अभी तक भारत और चाइना की बातचीत चल रही है। शुरुआत में 8-10 दिन तो बढ़िया हुई, ठीक है, लेकिन उसके बाद कुछ हुआ ही नहीं, है ना। उसके बाद अभी तक कुछ भी नहीं हो रहा है। चाइना जो है ना ही वो ज्यादा इंटरेस्ट है बातचीत करने में। अब बातचीत करने में चाइना का इंटरेस्ट का यही मतलब है कि चाइना आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। चाइना, अब ये मैं आपको बता ही चुका हूं, उनतीस और तीस में जो काला टॉप को Indian army ने जो ऑक्यूपाई किया था, तो यहां पे क्या है कि चाइना जो है वो आगे मतलब बातचीत तो वो ज्यादा कर नहीं रहा है, तो आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, ये यही। तो Indian army बिल्कुल सतर्क है, यहां तक कि काला टॉप पे भारत ने टैंक्स भी डिप्लॉय कर लिए हैं, इधर चाइना के टैंक, इधर अब भारत, खैर भारत का क्योंकि हमने सबसे ऊपर हाइट पे टैंक तैनात किए हैं तो हमारे पास डोमिनेंट पोजीशन है, ये तो पक्की बात है। चाइना के पास कुछ नहीं है, चाइना के पास कोई डोमिनेंट पोजीशन नहीं है। हम और ये चाइना को पता है कि हम लोग बहुत बुरी तरीके से उनको मारेंगे, बहुत ज्यादा नुकसान कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी खबर आ रही है कि Indian army ने finger 4 तक, वेस्ट ऑफ finger 4, शायद सदर्न बोल दिया था मैंने, वेस्ट ऑफ finger 4 तक भारत ने पूरा ये कब्जे में ले लिया है। तो यही finger 4 कंटेंशियस इशू था। हम कह रहे थे finger 4 से पीछे जाओ, चाइना पीछे तो हट गया, लेकिन रिज होता है ना finger 4 की रिज पे वो अपनी पोस्ट बनाने लगा, मतलब पूरी तरीके पूरी तरीके से finger 4 से पीछे नहीं हटा था। हमने बोला चाइना से कि आप पीछे हटो, finger 4 से पीछे जाओ, लेकिन वो गया ही नहीं, वो वहीं पे गया वो पीछे, लेकिन रिज पे वो पूरी अपनी फोर्स और अपने ट्रूप्स और कैंप वैम्प बनाने लगा। अब हमारा मूड खराब हो गया और हमने सदर बैंक, सदर्न बैंक के बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशंस इंक्लूडिंग finger 4 पे कब्जा कर लिया है। ये चलिए मैं आपको बता ही चुका हूं कि ये डिसएंगेज, ये हमारे एनएसए जो थे 5 जुलाई से लगातार कन्वर्सेशन हो रही है, मतलब 5 जुलाई तक तो कन्वर्सेशन हुई, ठीक है, 20 जून से 5 जुलाई 10 से 15 दिन जो हमारा एनएसए अजीत डोभाल और चाइनीज स्टेट काउंसलर वैंग ई, लेकिन उसके बाद कुछ हुआ ही नहीं। उसके बाद ना ही इन्होंने फोन कॉल्स को रिटर्न किया, मीटिंग्स जो शेड्यूल थी उसमें भी प्रॉपर तरीके से कोई इनका रिस्पॉन्स नहीं था, चाइनीज काउंटर पार्ट्स इंटरेस्टेड ही नहीं थे बातचीत करने में। तो यहां पे भारत का माथा टनका कि यार कुछ तो गड़बड़ है, मतलब ऐसे तो नहीं होना चाहिए। तो फिर ये आ, मतलब Indian army को इन्होंने सतर्क किया कि चलो ठीक है, बातचीत से नहीं मान मान रहे हैं तो कोई बात नहीं, लड़ाई कर लेंगे। तो अब जो है हम देख रहे हैं कि हम स्ट्रैटेजिक पोजीशन जो है वो अख्तियार करते जा रहे हैं और हमने डोमिनेटिंग पोजीशंस ले ली है। अब ये जो हुआ है, ठीक है, अब जब हमने, अब वो चाइना रोएगा ही, ठीक है, अब चाइना रो रहा है। अब चाइना जो है अभी बोल रहा है कि अब ये इंडियन साइड की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये एलएसी टेंशन को बढ़ा रहा है। चाइनीज की फॉरेन मिनिस्ट्री की जो स्पोक्स पर्सन है हुआ चुनिंग, वो कह रही हैं कि चाइना ने, अब चाइना को भारत जो है वो उकसा रहा है, है ना। अब आप देख सकते हैं कि हम तो पीस चाह रहे हैं लेकिन भारत पीस चाह ही नहीं रहा है। तो भारत जो है इलीगली क्रॉस किया, बताइए चाइना ये कह रहा है, चाइना हर जगह इलीगली घुसा हुआ है और भारत को चाइना सबक सिखा रहा है, बेटा रुको तुमको अच्छे से सबक सिखाएंगे, अभी रुके रहो तुम। अब दोस्तों हाँ, यहां पे आपको एक चीज जाननी है, इसमें सबसे कमाल का काम किया है स्पेशल फोर्सेस ने, स्पेशल फ्रंटियर फोर्सेस ने।
ठीक है, स्पेशल फ्रंटियर फोर्स जिसको विकास बटालियन भी बोला जाता है, इसने हिस्टोरिक रोल प्ले किया है और इसी ने ही सबसे बड़ा रोल प्ले किया है इन स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स को अप, हती, मतलब अपने कब्जे में करने में। तो कमाल की यूनिट है ये और इसके जो कमांडोज है बहुत ही जबरदस्त तरीके से ट्रेंड है, चाहे वो 1962 का वॉर है चाहे 1971 का वॉर हो, सबने, सब में हम देखते हैं कि स्पेशल फ्रंटियर फोर्स ने बहुत ही कमाल का रोल प्ले किया है। तो इस खबर पे हमारी नजर बनी हुई है। फिलहाल यह है कि Indian army अब एडवांस करती जा रही है, चाहे चाइना को ही अपने कब्जे में ना ले ले, बट ये तो चलिए मजाक की बात हो गई। कुछ नहीं पढ़ते रहिए, Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ।